अपोइंटमेंट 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 का अर्थ होता है नियोक्ति नियोजित भेंट या मिलने का निश्चित समय यानि कि मुख्य रूप से अपोइंटमेंट के दो अर्थ होती है एक अपोइंटमेंट जब किसी को किसी पद पर नियोक्त किया जाता है यानि अगर किसी कमपनी में मैनेजर के पद पे उसकी नियोक्ती हुई है तो हम कहते हैं कि उसकी मैनेजर के रूप में अपोइंटमेंट हुई है और दूसरी अपोइंटमेंट होती है जब हम किसी से मिलने का समय लेते हैं माले जी आप डॉक्टर से मिलने का एक समय ले रहे हैं कि आप डॉक्टर से 10 बचे मिलेंगे तो वो हुई आपकी नियोजित भेंट यानि वो डॉक्टर के साथ आपकी appointment है जिसको हम हिंदी में कहते हैं नियोजित भेंट इसको इन sentences से अच्छे से समझ लेते हैं She has an appointment with a client at 10.30 She has an appointment मतलब कि उसकी एक नियोजित भेंट है या उसका मिलने का समय निश्चित है With a client मतलब कि एक ग्रहक के साथ और at 10.30 मतलब कि 10 बच कर 30 मिनट पर तो पूरे sentence का मतलब हुआ कि उसकी एक ग्रहक के साथ 10.30 मिनट पर एक नियोजित भेंट है His appointment has not been formally approved yet His appointment मतलब कि उसकी नियोगती Has not been formally approved मतलब कि आपचारिक रूप से स्वेकरित नहीं हुई है और yet मतलब कि अभी भी पूरे sentence का मतलब हुआ कि उसकी नियोकती अभी भी आपचारिक रूप से स्वेकरित नहीं हुई है चैनल पर भी वीडियोज हैं जिन्हें आप जाके देख सकते हैं Like, Share और Subscribe करना बिलकुल मत बूलिएगा